दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में और 2023 के अंदर जिस भी पाइनियर्स के पास pi के जितने ज़्यादा कॉइन्स होने वाले हैं वो उतना ज़्यादा फाइनेंशियल फ्री और एक तरीके से बात करें तो रिच होने वाला है। जो मैंने स्टेटमेंट आज यूज़ करी है, इस चीज़ को मैं आज विथ प्रूफ आप सभी को बताने वाला हूं और आज ही क्लियर करूंगा कि pi network का प्राइस क्या आप सभी को देखने को मिल सकता है, क्योंकि अभी आप मार्केट में देखते हो तो कोई बोलता है पचास डॉलर, कोई बोलता है सौ डॉलर, कोई पाँच सौ, कोई एक हज़ार डॉलर और एक जीसीवी वैल्यू है pi network की तीन लाख चौदह हज़ार यूएस डॉलर्स। तो आखिरकार pi network का एक्चुअल प्राइस क्या है वो आज की वीडियो के अंदर आप सभी को क्लियर होगा। और जितने भी लोग pi network के साथ जुड़े हुए हैं तो क्या आपको कुछ अच्छा देखने को मिलेगा फ्यूचर के अंदर, क्योंकि यहाँ पे आप सभी जानते हो अभी तक इसका ओपन मैनेट लॉन्च नहीं हुआ, तो वो कब देखने को मिलेगा। और इन सभी क्वेश्चनों का आज की वीडियो के अंदर आपको 100% जवाब मिलने वाला है। और बहुत सारे अपडेट्स ऐसे हैं जो आज की वीडियो के अंदर आप सभी के लिए हम कवर करने जा रहे हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर ले। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं चलूँ फर्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे जो हमारा पहला अपडेट आ चुका है, जहाँ पे pi network के जो फाउंडर हैं वो ऑफिशियली आके उन्होंने एक वीडियो शेयर करी है, जहां पे सिंपली इन्होंने बताया है कि ओपन मैनेट क्यों रोका जा रहा है, क्योंकि ये दो चीज़ों पे काम कर रहे हैं। आप सभी को पता है KYC को लेके बहुत ज़्यादा इशू आ रहा है और KYC पहला पॉइंट है, उसके बाद जिसकी KYC कंप्लीट हो जाएगी वो फिर मैनेट माइग्रेशन करेगा, ठीक है। और दूसरी चीज़ जो है यूटिलिटी क्रिएशन को लेके, मतलब कि आप सभी एक्सचेंजेस की बात कर रहे हैं, मतलब आप सभी देख रहे हो हर एक कंट्री के अंदर pi network की शॉप्स ओपन हो चुकी है, pi network को एज अ प्रॉपर्टीज़ भी बाय की जा रही है, रेस्टोरेंट्स भी ओपन हो रहे हैं, कार्स बाय की जा रही है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हाल फिलहाल में आप सभी को देखने को मिलने वाली है। और मैं कुछ प्रूफ भी आप सभी के लिए शेयर करूंगा। तो जैसे ही ये दो इनके गोल कंप्लीट होंगे उसके बाद इन्होंने बोला है ओपन मैनेट देखने को मिलेगा। और आज की वीडियो के अंदर ही आप सभी को क्लियर होगा कि कुछ डेट का आइडिया लगेगा कब आप सभी को ये देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं रियल फैक्ट्स के ऊपर, बहुत सारे प्रूफ को हम बात करने जा रहे हैं कि एक्चुअली इन सबसे क्या बेनिफिट मिलने वाला है और अभी तक pi network कितना आगे जा चुका है या कुछ करेगा या नहीं करेगा। तो यहाँ पे बेसिकली आप देखो हर एक कंट्री के अंदर, चाहे कितने भी बड़ी कंट्री हो चाहे कितनी भी छोटी कंट्री हो, हर कंट्री के अंदर आप सभी को देखने को मिलता है pi network की कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ और pi network के पाइनियर्स। जैसा कि स्क्रीन पे आप देखो इंडोनेशिया का अपडेट है, उसके साथ चाइना का अपडेट आपको देखने को मिलता है, इंडिया का भी देखने को मिलता है, नाइजीरिया, यूएसए, फिलीपींस, पाकिस्तान और भी बहुत सारी जगह हैं। हर कंट्री से आप सभी को अपडेट्स देखने को मिलते हैं pi network के। जैसा कि इस वाली फुटेज के अंदर आप देखो, बता रहे हैं सारे लोग कि हम सबकी जो है KYC कंप्लीट हो चुकी है और pi network के जो डेबिट कार्ड्स है वो भी आ चुके हैं और उसके साथ pi network के जितने भी एज अ वेब थ्री है, एन एफ टीज़ है, ब्लॉकचेन है, इन सभी चीज़ों के बारे में प्रॉपर नॉलेज दी जा रही है। और जितने भी पूरे अलग-अलग वर्ल्ड के अंदर अलग-अलग जगह पे इनके इवेंट्स हो रहे हैं उनमें पैसा भी भरपूर लगाया जा रहा है, क्योंकि इतनी सारी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करना कोई छोटी-मोटी बात नहीं होती, अच्छा खासा फाइनेंस लगता है लाखों में, तब जाके ये सारी चीज़ें पॉसिबल होती है। और अभी मैं आपको इंडिया का भी अपडेट दिखाने वाला हूं। तो अभी आप सभी देखो किस तरीके से यहाँ पे pi network ने बहुत सारी एप्लीकेशंस बना चुका है, जिसके अंदर पेमेंट एप्लीकेशंस है, शॉपिंग एप्लीकेशंस है, मॉल एप्लीकेशंस है और भी बहुत सारी एप्लीकेशंस है, जैसा कि आप सभी के स्क्रीन पे आप सभी देख रहे हो। और ये pi network का सेकंड इंपॉर्टेंट काम है, मतलब ये एप्लीकेशन को प्रॉपरली वर्क कराना, उसके बाद पहला काम सबकी KYC कंप्लीट कराना, ये दो सबसे इंपॉर्टेंट काम अभी pi network का बना हुआ है। और हम चले नीचे अपडेट पे, तो यहाँ पे आप सभी देखो चाइना के अंदर किस तरीके से ऑफलाइन एक्सचेंजेस को स्टार्ट करा गया है। मतलब कि यहाँ पे जाके सिंपली आप कोई भी प्रोडक्ट्स को इजीली ले सकते हो। और यहाँ पे अब आपको मैं दिखाने वाला हूँ इंडिया का अपडेट, जो कि मैनपुरी उत्तर प्रदेश से आ चुका है। जैसा कि आप यहाँ पे ध्यान से देखो, भगवान की मतलब यहाँ पूजा करते हुए और pi network का यहाँ पे एक तरीके से शर्ट पहन के प्रमोशन करते हुए दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पे आप सभी देखो कि मतलब किस तरीके से लोग क्रेजी लेवल पे pi network का प्रमोशन कर रहे हैं। इंडिया के अंदर देखा, यूएसए के अंदर देखा, दिल्ली के अंदर भी देखा है आपने, बहुत सारी जगह है जहां पे अभी के टाइम में pi network का प्रमोशन हो रहा है। अभी बहुत सारे लोगों के मन में अलग-अलग डाउट है कि इतना ज़्यादा प्रमोशन होता है, इससे प्रॉपर्टीज़ भी खरीद रहे हैं, लैंड्स भी खरीद रहे हैं, कार्स भी खरीद रहे हैं, एवरीथिंग अभी लोग परचेज कर रहे हैं। फिर भी इतना ज़्यादा होने के बाद भी pi network क्या कर रहा है, प्रॉपर इसका लॉन्चिंग क्यों नहीं कर रहा, हमें मतलब एक तरीके से गुमराह क्यों कर रहा है। बहुत सारी फुटेज के अंदर आप सभी ने देखा कि pi network बेसिकली कितने अलग-अलग तरीके से प्रमोशन कर रहा है। इसमें कोई ऐसा ना करने वाली बात नहीं है जो कि आप सभी देखते रहते हो। ऐसा नहीं है कि pi network के अंदर खामियां नहीं है। pi network के अंदर सबसे बड़ी खामी उसकी KYC है, क्योंकि अभी भी आप सभी देखो बहुत सारे एक्सचेंजेस ऐसे हैं जिनकी KYC कुछ ही मिनटों या घंटों के अंदर हो जाती है और ज़्यादा से ज़्यादा लेट होता है तो एक दिन से दो दिन होता है, ठीक है। बट pi network के साथ सिचुएशन क्या है कि pi network जो है अपनी KYC बहुत सारे लोगों को मतलब महीने महीने तक रोक के रखता है। और उन्होंने बेसिकली रीज़न ये बताया है कि बहुत सारे फेक अकाउंट्स हैं, जबकि बहुत सारे ऐसे रियल अकाउंट्स भी हैं जिनके अंदर बताया जा रहा है कि ये फेक अकाउंट है। तो उनको क्या करना पड़ता है, एक अपना फीडबैक फॉर्म भरना पड़ता है और अपने आप को रेक्टिफाई करना होता है कि हम रियल पाइनियर है। तो कहीं ना कहीं pi network की बहुत सी चीज़ों के अंदर अपनी खुद की गड़बड़ियाँ हैं जो इनको ठीक करनी चाहिए। और ऐसा नहीं है कि pi network ठीक नहीं करता, pi network इन सभी चीज़ों को लेके इम्प्लीमेंट तो करता है, पर कहीं ना कहीं लोगों की जो उम्मीदें हैं वो भी टूट रही हैं, क्योंकि लोग चार साल से यहाँ पे इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि अब लॉन्च होगा, अब लॉन्च होगा। तो कहीं ना कहीं ये इनकी जो उम्मीदें हैं वो धीरे धीरे करके टूटती रहती हैं, पर लोग इसमें क्या है कि एक भरोसा बना के बैठे हुए हैं। वो भरोसा इसीलिए बना हुआ है क्योंकि आप सभी को पता है जब pi network आया था उस टाइम पे ये ऐसा एक माइनिंग एप्लीकेशन था जो फ्री में आप फ़ोन से माइन कर सकते हो अगर आपके पास कोई नॉर्मल स्मार्टफोन और एक नॉर्मल इंटरनेट है तो। इससे पहले कोई भी क्रिप्टो करेंसी को कुछ भी नहीं समझता था, क्योंकि उन सभी के पास इन्वेस्टमेंट के लिए या पैसा लगाने के लिए शेयर मार्केट था, एलआईसी था, फिक्स डिपॉजिट था, बैंक था और बाकी नॉर्मल चीज़ें थी, ठीक है। पर जैसे ही बिटकॉइन आया, बिटकॉइन को लोगों ने माइन किया, उस टाइम पे भी बहुत ही कम लोग थे जो बिटकॉइन को माइन करते थे, क्योंकि बिटकॉइन को माइन करना हर किसी की बस की बात नहीं थी, क्योंकि उसके लिए एक स्पेसिफिक कंप्यूटर होना चाहिए, एक प्रॉपर रूम होना चाहिए, उसका एक दिन का कुछ ना कुछ माइनिंग चार्ज लगता था, तो ये सबके बस की नहीं थी अफोर्ड करना। और वहाँ पर एक उम्मीद ये भी नहीं थी कि ये कुछ करके दिखाएगा, समझ रहे हो, मतलब कि जो डिसेंट्रलाइज नेटवर्क था, फाइनेंस का जो क्रिप्टो करेंसी नेटवर्क था, इस चीज़ को कोई समझता नहीं था क्योंकि कोई एग्जाम्पल ही नहीं था। और जैसे ही बिटकॉइन का प्राइस आप सभी के सामने रिलीज़ हुआ, सभी लोग शॉक हो चुके थे। और उस टाइम पे जिन्होंने as a bitcoin normally mine किया था, तो उन्होंने सिर्फ ऐसे ही, मतलब एक बार बिटकॉइन ने भी, जैसे अभी pi network ने क्या कर रखा है कि आप कोई भी प्रोडक्ट खरीद सकते हो, ऐसा ऑन कर रखा है, तो सेम चीज़ बिटकॉइन ने भी ऑन करी थी। तो बिटकॉइन के एज अ कॉइन से बहुत सारे लोगों ने पिज्ज़ा बुक किया, किसी ने कुछ बुक किया, किसी ने कुछ बुक किया, और सबने अपने कॉइन्स को ऐसे ही फालतू में वेस्ट कर दिया। और जिन लोगों ने इसको कुछ भी वेस्ट नहीं किया था, ऐसे ही रख दिया कि कुछ ना कुछ चलो होगा, कुछ बेस्ट ही होगा, तो उन सभी का आज के टाइम में आप वैल्यूएशन देखो तो करोड़ों के अंदर है, क्योंकि 2021 के अंदर बिटकॉइन का वन ऑफ द हाईएस्ट जो प्राइस गया था 50 लाख रुपए गया था एक बिटकॉइन का, और 2 से 4 जिसके पास बिटकॉइन होंगे वो करोड़पति था, समझ रहे हो, लिटरली करोड़पति था। इस चीज़ को जाके आप कॉइन मार्केट कैप पे भी देख सकते हो, या आप इन सब चीज़ों को नॉर्मली जानते भी हो, तभी आप pi network या किसी भी क्रिप्टो करेंसी के ऊपर एज अ शिफ्ट करते हो। तो फ्यूचर में ऐसा ना हो कि आप सभी को देखने को मिले कि pi network भी कहीं ना कहीं इसी तरीके से आगे निकले, क्योंकि अब आप सभी के पास एग्जाम्पल भी बहुत सटीक है। और जिस तरीके से pi network का हर एक कंट्री के अंदर प्रमोशन होता है, बड़ी-बड़ी शॉप्स खुलती हैं, ये कहीं ना कहीं एक तरीके से पॉजिटिव सिंबल है कि आप सभी को कुछ ना कुछ तो मिलेगा। मैं ये नहीं बोल रहा कि एकदम आप लखपति करोड़पति हो जाओगे, बट आप सभी के पास एक अच्छा वैल्यूएशन देखने को तो मिल सकता है। और यहाँ पे कुछ पेमेंट्स की बात करें तो 100 pi के आसपास किसी ने पे किया है और यहाँ पे उनको 600 डॉलर देखने को मिला है। और ऐसा नहीं है कि यहाँ पे सेम फिक्स है, किसी को कम मिल रहा है, किसी को बहुत ज़्यादा मिल रहा है, तो ये डिपेंड करता है कौन बायर है कौन सेलर है। तो ये सारी चीज़ें इन सभी चीज़ों पे डिपेंड करती हैं। अब हम दोस्तों बात करते हैं pi network के प्राइस के बारे में कि आप सभी को क्या इसका प्राइस देखने को मिल सकता है। इस वेबसाइट ने इसका प्राइस 51 डॉलर के आसपास शो किया है और जो हमने भी प्रिडिक्शन करी थी वो 40 से 50 डॉलर के आसपास है। और मोस्टली सभी वेबसाइट ने मिनिमम इसका प्राइस इतना रखा है कि pi network का इतना प्राइस जा सकता है और बाकी सब चीज़ें डिपेंड करेंगी सप्लाई एंड डिमांड पे। तो ये आप सभी के लिए प्राइस तो यहाँ पे क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं कि आप सभी को इसका जो ओपन मेनेंट है उसकी क्या डेट हो सकती है, कब आप सभी को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मैं आपको अपने हिसाब से डेट का प्रिडिक्शन बताऊँ, ये ऑफिशियल नहीं है बट मैं अपने आइडिया से बता रहा हूँ और उसके पीछे भी एक टेक्निकल फैक्ट है। अभी आप सभी को जैसा कि पता है मार्च ख़त्म होने में 8 से 10 दिन बाकी हैं और उसके बाद अप्रैल फिर जून, मार्च अप्रैल जून। तो अभी के टाइम में मार्च ऑलमोस्ट फिनिश होने पे आ चुका है, अप्रैल हमारे पास एक महीना है, उसके बाद जून है। जून में एक डेट है 14 जून करके है और उस दिन pi network का pi 2 है, मतलब कि pi का सेकंड स्पेशल डे है। और हमारे पास जो टाइम ड्यूरेशन है मोटा मोटी 40 दिन का टाइम ड्यूरेशन है और इस 40 दिन से पहले ही अगर pi network ने सबकी KYC कंप्लीट कर दी, जितने भी लोग हैं इंडिया के हो, यूएसए के हो या किसी भी कंट्री के हो, सबकी कोई भी दिक्कत नहीं होती, या pi network अपने एआई टेक्नोलॉजी को अच्छे तरीके से लॉन्च करता है जिसमें कुछ ही मिनटों के अंदर KYC वेरीफाइड हो जाए। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम pi network की तरफ से KYC को लेके ही आ रही है, बाकी सब चीज़ें इसकी स्मूथली चल रही है और यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम बना हुआ है। तो इसका जैसे ही 40 या 30 दिन के अंदर इसी ड्यूरेशन के अंदर जो मैंने टाइम बताया है आपको हो जाता है, तो आप सभी को 14 जून के आसपास आपको देखने को मिल सकता है pi network का ओपन मेनेंट। और दोस्तों 14 मार्च को इतनी हाइप लोगों ने बनाई थी, फिर उस टाइम पे लॉन्च क्यों नहीं किया? क्योंकि एज अ KYC एक रीज़न था, बट pi network ने कहीं ना कहीं हिंट दिया था कि हम उस दिन कुछ ना कुछ स्पेशल करेंगे। तो pi network ने वो स्पेशल चीज़ क्या करी थी, pi network ने अपनी वेबसाइट को अपडेट किया था 14 तारीख को, उसके बारे में कुछ नहीं बताया उसने, ठीक है। और उसके साथ उसने बहुत सारी एप्लीकेशन लाया था जिसमें से 300 एप्लीकेशन लाया था और अभी के टाइम में 26, 27, 28 इस टाइप के एप्लीकेशन अभी परफॉर्म कर रही है। तो एप्लीकेशन लाया, वेबसाइट अपडेट कर दी और दो तीन चीज़ें और भी इसने बताया कि कौन-कौन से इवेंट्स आने वाले हैं, कहाँ पे इनकी पार्टनरशिप्स होने वाली है।
तो ये चीज़ें उसने 14 मार्च को किया था और जो अब जून आने वाला है, मतलब एक महीने बाद जब आएगा तो उस दिन 80 से 90 परसेंट चांस है। वो 80 से 90 परसेंट चांस तब मैं बोल रहा हूँ कि बाई चांस KYC कंप्लीट नहीं होती और KYC कंप्लीट हो जाती है तो 100 परसेंट चांस है कि आपको जून में देखने को मिल सकता है pi network का ओपन मैनेट, जो कि आज का वीडियो के अंदर मैंने प्रॉपर सारा कुछ क्लियर कर दिया है। यहीं पे वीडियो को फिनिश करते हैं। आई होप आपको पसंद आया होगा और वीडियो अच्छी लगी एक परसेंट भी तो प्लीज़ गाइस लाइक करके जाना एंड चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लेना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।